Hi, I am Narasashto Lajar and this is weekly forecast for Aquarians. Weekly forecast from 26th of September 2016. First of all, this video will be in Hindi language and then after this video will be in English language solution for Aquarians. आने वाला सब्ता कूम बरासी के लिए कैसा है जानते हैं, इसके बारे में 26 September 2016 से सलू अने वाला नया सब्ता. तो सबसे पहले बात करेंगे ग्राम बंडर के रादा ग्रा सूरिग्र के बारे में जो आपकी रासे से चल रहे हैं, अस्तम स्थाम में. अस्तम स्थाम में सूरिग्र का ब्रह्मान शूप नहीं है. सरकार, फादर, गवर्मेंट रिलेटेड कारे में केर करना होगा, अपनी ओन हेल्थ के बारे में केर करना होगा, फादर के साथ रिलेशनिशिप में केर करना होगा, और फैमिली एवं फाइनेंसल मेंटर के अंदर भी आपको केर करना होगा. बुद्द्ग्र का ब्रमान आपकी राश्य सब्सक्राइब के अंदर रहे हैं जो भी आपके लिए ज्यादा सूब नहीं है क्योंकि आपका माइंड बहुत वाइबरंट हो सकता है क्योंकि चंद्रा बुद्ध जब आपने सामना चलता है तो माइंड वाइबरंट हो जाता है वैसे भी आपके चंद्रा के ऊपर केतु चल रहे हैं जिसके चलते हुए माइंड का वाइबरंसी तो ओल्रेड ही आपके बढ़ ही रहा है वह सामने बूद्ध चल रहा है जिसके चलते हुए आपकी माइंड की वाइबरंसी बढ़ सकती है ऐसी वाइबरंट माइंड की सिच चंद्रा ब्रह्मण जो हैं वो भी आपके लिए ज्यादा सूब नहीं है क्योंकि चंद्रा कॉंस्टेंट्ली डाउन साइड चल रहे हैं तो इस सप्ता के अंदर आपको खास करके दामपत्य जीवर में अपने पार्टनर के साथ एब्रोड एलेशन और एब्रोड कनेक्शन के अंदर मित्रों के साथ और वीकल्डरा में केर करना होगा पानी से भी साउधान रहना होगा लेकिन वीकेंड के अंदर चंद्रा आपके नाइंथ हूस के अंदर चलेंगे ब्रहमण करेंगे जिसके चलते हुए आपको छोटी-छोटी यात्राओ से लाभ बिल सकता है तो वी बारे में जल से चलत कोई नाए वीडियो अपने चनल पर अप्रोड कर सकते हैं सब्सक्राइब जरू करिये है और अपने मित्रों को भी सब्सक्राइब करवाई चनल ताकि आप नाए नाए वेतिक अस्तुलोगी प्रडिक्शन से महाहित का हो सके हैं how is this for aquariums first of all prediction of Sun Sun is passing in combination with Jupiter in the 8th house so this is not good period regarding family and financial matters take care about your health take care in relationship with partner take care in relationship with your father and government related matter also mercury is passing in the 7th house makes your mind very vibrant so have to take care in any important decisions of your life moon transit is also passing in the downside from 6th house to 9th house so moon is constantly going downside so you may be facing situation of good down so in this week have to take care in relationship with your partner take care from water take care in vehicle driving but weekend will be very happy as moon in the 9th house will give you success in love matter and benefit from small traveling if you want to know anything about Vedic astrology predictions please make comments in our comment comment box so we will upload about your queries as as soon as possible subscribe this channel for new Vedic customer predictions thanks for watching